दालों में सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली रेड ग्राम यानी अरहर की दाल शाकाहारी भोजन में प्रोटीन का सबसे बड़ा स्रोत मानी जाती है। हाल के वर्षों में दालों की कीमतों में बढ़ोतरी के बावजूद किसान दलहन खेती में खास दिलचस्पी नहीं ले रहे। इनके प्रमुख कारणों को देखें तो फसल में लगने वाले दर्जन भर से ऊपर कीट रोग फसल को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं, जिसके कारण उपज में भारी गिरावट होती है और अरहर खेती करने वाले किसानों को भारी नुकसान होता है। लेकिन ठहरिए, अगर समय से इन कीट रोगों की पहचान कर उनकी रोकथाम कर दी जाए तो कीट रोगों से होने वाले नुकसान से बचा जा सकता है और फसल से अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है। अरहर की फसल में लगने वाले कीटों में सबसे प्रमुख है फली भेदक कीट। दरअसल जनवरी के अंत के बाद से जब तापमान बढ़ता है तो फलियों के तैयार होने की प्रक्रिया तेज हो जाती है। इसी समय इन कीटों का प्रकोप बढ़ता है, तो जरूरी है कि सबसे पहले आप इसके नियंत्रण का उपाय कर लें। फली भेदक कीट की सुंडियां फलियों के अंदर घुसकर हानि पहुंचाती हैं। क्षतिग्रस्त फलियों में छेद दिखाई देते हैं, अंदर ही अंदर ये दानों को चट कर जाती हैं। इनसे बचने के लिए दवाओं का इस्तेमाल करें।
जहाँ पर तापमान थोड़ा बढ़ेगा और जहाँ ये बीस डिग्री के आसपास पहुँचा तो उस समय या पंद्रह तक भी पहुँच जाएगा तो बहुत अच्छी फली लगती है। तो कीड़े का प्रभाव भी बहुत ज़्यादा होता है। तो इस समय आप दवा जो बता रहा हूँ मैं ध्यान से सुन लीजिए। इंडोस्कार्व करीब साढ़े चार सौ एम एल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आप छिड़काव कर दें, और हो सके अगर कीड़ा दिखे आपको उसके बाद भी तो पंद्रह दिन के बाद पुनः आप स्पिनोसिड दो सौ पचास एम एल के हिसाब से, पहला हमने बताया इंडोस्कार्व साढ़े चार सौ एम एल या पाँच सौ एम एल के हिसाब से, और स्पिनोसिड दो सौ पचास एम एल के हिसाब से दूसरा छिड़काव कर देंगे तो कीड़ों का प्रभाव एकदम ख़त्म हो जाएगा।
आप इन कीटों की रोकथाम बिना रसायनों के इस्तेमाल के भी कर सकते हैं, जैसे इसके कुछ इंतजाम देखिए। गर्मी में गहरी जुताई करके, फसल चक्र अपनाकर, खेत में प्रकाश प्रपंच या फेरोमोन ट्रैप लगाकर, अरहर की फसल में इंटरक्रॉपिंग करके, अंग्रेजी शब्द टी के आकार की खूंटियां खेत में चिड़ियों के बैठने के लिए लगाकर भी आप कीट प्रबंधन कर सकते हैं, जिसमें केमिकल की जरूरत नहीं होती। कीटों के अलावा अरहर की फसल में कुछ रोगों का प्रकोप होता है, जिनमें उकठा और बंझा सबसे प्रमुख है। उकठा रोग फ्यूजेरियम कवक से फैलता है। इससे बचने के लिए फसल चक्र अपनाना चाहिए।
जिन खेतों में एक दो बार अरहर की फसल ले ली है उसमें फिर अरहर ना बोएं, खेत बदल लें। इसके अलावा बीजों का उपचार भी बहुत काम आता है।
तो उल्टा लगने के बाद उसका कोई उपाय नहीं है कि इस समय आप उससे बच पाएंगे। एक ही ध्यान दीजिएगा कि अगले साल जब आप फसल लगाते हैं तो उस खेत को बदल दीजिएगा, इसको हम कहते हैं फसल चक्र। या फिर खेत की गहरी जुताई करा दीजिएगा गर्मी के दिनों में, या फिर ट्राइकोडर्मा का ट्रीटमेंट गोबर की सड़ी खाद में मिला करके आप खेत में डाल दीजिएगा।
अरहर में लगने वाले कीट रोगों की रोकथाम कर लें तो आगे चलकर इस फसल से आपको अच्छी उपज मिलेगी। इस तरह आपकी मेहनत और फसल में लगा वक्त कीटों के कारण खराब होने से बचेगा और आपको पूरा मुनाफा होगा।